दोस्तों, काफ़ी सारे छात्र छात्राएं बिहार बोर्ड से कंपार्टमेंट के थ्रू एग्जाम देकर वो परीक्षा पास कर जाते हैं। अब उनके मन में काफ़ी ज़्यादा ही कन्फ्यूजन होते हैं कि जो हमारा मार्कशीट आएगा वह मार्कशीट हमारा एनुअल मार्कशीट से किस प्रकार अलग दिखता है और कंपार्टमेंट वाला जो हमारा मार्कशीट आता है उसका कितने वैल्यू होती है। उसके अलावा उनके मन में ये भी कन्फ्यूजन होता है कि क्या हम कंपार्टमेंट के थ्रू अगर हम बोर्ड परीक्षा पास कर जाते हैं तो क्या हमें सरकारी नौकरी लगेगी या इस मार्कशीट को सरकारी नौकरी में हम कहीं देंगे, जैसे रेलवे, एसएससी, इसके अलावा भी यूपीएससी, बीपीएससी में अगर आप जाते हैं तो क्या आपको कहीं भी सिलेक्शन के समय कोई दिक्कत होगा। इसका सारा डाउट हम आपको इस video में क्लियर करेंगे। इसके अलावा हम समझेंगे कि जो कैंडिडेट अगर स्क्रूटनी करते हैं उनको लगता है कि नंबर कम मिला है और उनका नंबर बढ़ जाता है तो उनका मार्कशीट किस प्रकार होगा और आपका फाइनल मार्कशीट किस प्रकार दिखता है। ये तीनों में हम आपको कंपैरिजन करके दिखाएंगे कहाँ पर क्या अंतर होता है और किस मार्कशीट का कितना वैल्यू है और कहाँ आपको जो है इससे दिक्कत होती है या दिक्कत नहीं होती है, उसके सारी डाउट को हम क्लियर करके आपको इस video में जानकारी देंगे। रिक्वेस्ट है कि इस video को आप अंत तक देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आ पाएगी। Video अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को Subscribe Kare ताकि आने वाली इस प्रकार के जितने भी video होगी उसकी जानकारी आपको मिल पाएगी। सबसे पहले आपको क्लियर कर दे कि जो कैंडिडेट के मन में ये जो कन्फ्यूजन है, इतने ज़्यादा अफवाह इसके बारे में छात्र छात्राएं सुन चुके हैं कि उनके मन में कन्फ्यूजन बना ही होता है कि अगर आप कंपार्टमेंट से पास होते हैं तो इसकी वैल्यू नहीं होती है, या कंपार्टमेंट वाला जो मार्कशीट होता है ये बेकार दिखता है, अलग दिखता है, इससे पता चल जाता है कि आप कंपार्टमेंट वाला विद्यार्थी है। तो देखिए, इस प्रकार के कहीं भी कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। कंपार्टमेंट से भी अगर आप पास कर जाते हैं तो कहीं भी किसी भी सरकारी नौकरी या कोई भी सेक्टर में आप जाएंगे तो वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए, यहाँ पर समझने वाली बात है, किसी को सफलता एक बार में ही मिल जाता है, किसी को सफलता दो बार में मिलता है, किसी को चार बार में मिलता है। तो क्या दिक्कत है, सफलता आपको मिला ना, इसमें कहीं से भी आपको निराश नहीं होना। अगर आप, आप कंपार्टमेंट से भी पास हो जाते हैं तो आपका जो मार्कशीट है, जितना एनुअल वाले का वैल्यू है उतना ही मार्कशीट का आपका भी वैल्यू है। अभी हम अपने स्क्रीन पर चलकर आपको मार्कशीट दिखाएंगे कि, कि कंपार्टमेंट के थ्रू अगर आप पास कर जाते हैं तो आपके मार्कशीट पर क्या लिखा होता है और इसकी वैल्यू किस प्रकार होती है, वो सभी जानकारी स्क्रीन पर चल के दिखाते हैं।
स्क्रीन पे जो देख पा रहे होंगे ये ओरिजिनल मार्कशीट है। ओरिजिनल मार्कशीट जो आपका होता है ये कुछ इस प्रकार होता है। इस पे क्या लिखा होता है समझ लीजिए। जैसे ये जो मार्कशीट है ये इंटरमीडिएट वाले का है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये इंटरमीडिएट आपको क्लियर मेंशन भी किया गया है कि ये जो मार्कशीट है इंटरमीडिएट वाले कैंडिडेट का है। और यहाँ पर एनुअल इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन लिखा रहेगा, 2000 अगर 22 होगा 23 होगा तो ये साल आपको देखने को मिलेगा। इसमें कहीं भी आपको कोई दिक्कत नहीं होता ये ओरिजिनल मार्कशीट में। आइए आपको दिखाते हैं कंपार्टमेंट वाला किस प्रकार होता है, फिर हम आपको दिखाएंगे स्क्रूटनी वाला किस प्रकार होता है। ओरिजिनल वाला में एक चीज़ देखेंगे आप यहाँ पर, तो देखिए आपका जो मार्क्स है वो किस डिवीजन में है, परिणाम यहाँ पर सेकेंड डिवीजन फर्स्ट डिवीजन देखने को मिलेगा यहाँ पर। उसके अलावा प्राप्तांक जो आपके नंबर होंगे वो नंबर भी आपको देखने को मिलेगा, इंग्लिश में लिखा रहता है और इस प्रकार भी आपका कुछ डिटेल जो है नंबर का बता दिया जाता है, क्यूआर कोड रहता है। अब ये अभी जो आप देख पा रहे होंगे ये कंपार्टमेंट वाले जो कैंडिडेट होते हैं उसका ये मार्कशीट अभी आपके स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा। और यहाँ भी क्लियर मेंशन किया गया कि intermediate compartment cum special examination 2022, यानी कंपार्टमेंट से अगर आप एग्जाम देते हैं तो उसकी जानकारी आपके मार्कशीट पे पता चलता है कि आप कंपार्टमेंट के स्टूडेंट हैं, ये आपको यहाँ पर मिलता है। ये पहला आपको पॉइंट ध्यान देने वाली बात है कि ये रहता है। अब दूसरा चीज़ देखना है कि जो भी आपका नंबर होता है, जो भी सब्जेक्ट में आप एग्जाम दिए होंगे, जैसे यहाँ पर देखिए इन्होंने जो एग्जाम दिया था केमिस्ट्री में दिया था तो केमिस्ट्री में इसको सी लगा हुआ है। उसके अलावा मैथ में इन्होंने दिया था तो मैथ में भी इसको सी लगा हुआ है, आप यहाँ पर क्लियर देख पा रहे होंगे। यही जो दो मेन जो आपके मार्कशीट है उस पर अंकित होती है, पहला अभी ऊपर में आपको मिल जाएगा कि कंपार्टमेंट है और दूसरा आपके जो नंबर जो भी सब्जेक्ट में बढ़ा है कंपार्टमेंट के थ्रू उसमें आपको सी देखने को मिलता है। आप स्क्रूटनी करते हैं, आपका नंबर बढ़ता है तो कहीं भी आपको मैट्रिक वाले जो मार्कशीट होते हैं उस पर अंकित नहीं होती है, जो आपका जो एनुअल एग्जामिनेशन वाला आपका मार्कशीट होता है उसी प्रकार होता है। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान देने वाली बात है कि जहाँ भी आपको नंबर बढ़ता है, यहाँ पर देखिए इनका 3 नंबर बढ़ा हुआ है और उसके बगल में आपको इस प्रकार स्टार मार्क्स लग जाएगा। इसका मतलब आप समझ लीजिए कि आप जो है स्क्रूटनी आपका नंबर बढ़ा है तो इस प्रकार आपका स्टार देखने को मिलेगा। बाकी सभी जानकारी उसी प्रकार होगा जो आपका फाइनल मार्कशीट आता है, एनुअल वाला भी हमने आपको दिखा, उसी प्रकार इसमें भी अंकित होती है। वही बात करें इंटर, अगर आप स्क्रूटनी करते हैं तो इंटर स्क्रूटनी में 2019 वाले जो मार्कशीट हुआ करते थे उसमें आपको इस प्रकार देखने को मिलता था कि आफ्टर स्क्रूटनी अगर आपका नंबर बढ़ता था तब आपको देखने को मिलता था, लेकिन मैट्रिकुलेशन में कहीं भी ये मेंशन नहीं हुआ करता था, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। लेकिन अब जो नए सिरे से आते हैं उसमें अगर आपको स्क्रूटनी में नंबर बढ़ता है तो इस प्रकार आपको नहीं देखने को मिलेगा। डायरेक्ट आपका जो एनुअल इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन रहेगा 2023 रहेगा, उसमें कहीं भी कुछ डिटेल नहीं मिलेगा, लेकिन आपका जो नंबर बढ़ेगा उसमें स्टार लग जाएगा। तो अब आपका सारा कन्फ्यूजन दूर हो जाना चाहिए कि आपका जो ये कंपार्टमेंट वाला मार्कशीट है वो किस प्रकार होता है, स्क्रूटनी वाला किस प्रकार होता है और साथ ही साथ फाइनल वाला किस प्रकार होता है और सब में क्या अंतर होता है, क्या लिखा हुआ होता है, उसकी सारी जानकारी हमने आपको बता दिया। अब यहाँ पर जितना वैल्यू जो आपका ये एनुअल वाला जो मार्कशीट आपका होता है, जो एक बार में कैंडिडेट पास करते हैं रिजल्ट आता है, उतना ही वैल्यू वो तीनों जो मार्कशीट हमने आपको दिखाया तीनों का इक्वल वैल्यू होता है। लेकिन बशर्ते यही होता है कि कोई बंदा अगर आपका मार्कशीट देखेगा तो उसको वो पढ़कर जिनको इस सब चीज़ों के बारे में जानकारी होगी, जैसे आपने इस video को देख लिया होगा तो आपको सारा कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। तो अब आप किसी भी मार्कशीट को अपने हाथ में लेंगे तो अब आप पता कर सकते हैं कि कौन मार्कशीट किस प्रकार के स्टूडेंट का है, ये आप खुद जान सकते हैं। तो यही अंतर है। क्वालिटी की बात करें तो पेपर की जो क्वालिटी है, कलर है, ये सब आपको सेम ही मिलता है। जिस प्रकार ये देख पा रहे होंगे अभी डिस्प्ले पे कि आपका जो ये इस प्रकार का मार्कशीट इंटरमीडिएट का आता तो आपका भी सेम इसी प्रकार आएगा, कंपार्टमेंट से भी रहेंगे फिर भी। तो इसमें कहीं से भी कोई आपको परेशानी नहीं होगी, चाहे आप सरकारी नौकरी में जाना चाह रहे हो या कहीं भी कुछ भी करना चाह रहे हो तो कहीं भी कोई दिक्कत ना होगा, नहीं आपको एडमिशन में कहीं भी कोई रोक टोक होगा, कोई पूछेगा भी नहीं।
दोस्तों अभी आपने देखा हमने तीनों मार्कशीट के बारे में आपको डिटेल जानकारी प्रोवाइड कर दिया कि ये जो मार्कशीट आपको मिलता है कंपार्टमेंट वाला किस प्रकार होगा, स्क्रूटनी वाला किस प्रकार होगा और साथ ही साथ आपका फाइनल मार्कशीट किस प्रकार होगा। मैं आशा करता हूं आपका सारा डाउट और कंफ्यूजन जो मन में होंगे वो क्लियर हो चुका होगा। फिर भी अगर कोई डाउट बच गया हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर हमारा ये video आपको पसंद आ हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और चैनल को Subscribe करें। आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।